Valmiki Ramayana के सुंदरकांड में अभी तक हमने बत्तीस सर्ग किया। शुरू में हनुमान को ये डिलेमा, ये आ, अंदर से परेशानी थी, मैं कैसे सीता से बात करूं, क्योंकि सीता अगर डर जाएं और चिल्लाने लगे तो अरे राक्षसी राक्षस जग जाएंगे और मुझे पकड़ लेंगे, या जो मेरी प्लान है वो फेल हो जाएगा। तो बहुत सोच समझ के हनुमान ने एक तरीका निकाला सीता से डायरेक्ट मीट कर मिलने के लिए। तो उन्होंने सबसे पहले पेड़ में बैठ के बहुत ही धीरे स्वर से राम की पूरे खानदान की गुणगान करने लगे और राम की प्रशंसा करने लगे और वो स्टोरी बताने लगे कैसे सीता का अपहरण हुआ और राम की क्या दशा। तो सीता के कान में जब ये बात पड़ी तो उन्होंने थोड़ा ऊपर मुंह करके देखा कि कोई वानर है, ऐसा बोलता रहता है। तो उनको अंदर से खुशी भी हुई, बड़ा आश्चर्य सरप्राइज भी हुई। मनी मन सोचने लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ये कोई रावण की कोई दूसरा मायावी रूप है। तो हनुमान ने उनको ऊपर से ही समझाया, पर कभी सीता का मन माने कभी नहीं माने। तो जब सीता ना मानने की हालत में हो, हनुमान उनको आराम से समझाते थे और समझाते हुए पेड़ से धीरे धीरे एक एक स्टेप वो नीचे आ रहे थे। जब हनुमान थोड़ा नीचे आने लगे, सीता फिर घबराई। आप समझ पाते होंगे जो इतने दिनों से इतने ज्यादा टर्मोइल से गुजर रही है, इतना टॉर्चर हो रही है, जिसने लाइफ में कभी दुख क्या देखा नहीं था, तो वो अंदर से इतनी डरी हुई है कि हर छोटी छोटी बातें उसको डरा देती हैं। तो कभी वो बेहोश हो गई हनुमान को देख करके, फिर उठने लगी, फिर धीरे धीरे रोने लगी। लगा कहीं ये कोई हेलुसिनेशन तो नहीं है, कहीं मेरी कोई ड्रीम तो नहीं है। तो आदि आदि जब सोचने लगी, तब फिर हनुमान ने उनको ओ, समझाया। उसके आगे से हम करेंगे। हनुमान और सीता की जो संवाद है वो धीरे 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 आगे डेवलप हो रहा है। सीता की ट्रस्ट हनुमान को जीतना है और अपनी जो मिशन है उसको आगे बढ़ाना है। तो आगे लेंगे थर्टी थ्री।
सावतीर्य द्रुमा तस्मात् विद्रुम प्रतिमाननः विनीतवेषः कृपणः प्रणिपत्योपसृत्य च तामब्रवीन्महातेजा हनुमान मारुतात्मजः शिरस्यञ्जलिमाधाय सीतां मधुरया गिरा। तो हनुमान एक पेड़ से दूसरे पेड़, एक डाली से दूसरे डाल होकर के धीरे धीरे नीचे की ओर उतरने लगा। बहुत ही विनीत, बहुत ही पोलाइट और हम्बल होकर के दोनों हाथों को जोड़ करके, अब कभी कभी तो अपने दोनों हाथों की अंजलि बना के सर पे रख करके, तो ऐसा करके उन्होंने बहुत ही मीठी भाषा में और धीरे धीरे सीता से बोला। कानु पद्म पलाशाक्षी क्लिष्ट कौशय वासिनी द्रुमस्य शाखामवलंब्य तिष्ठसि त्वमनिन्दिते किमर्थं तव नेत्राभ्यां वारि स्रवति शोकजं पुंडरीकपलाशाभ्यां विप्रकीर्णमिवोदकम्। हे कमल की पत्ते की समान आंख जिसकी ऐसी सीता, जिन्होंने सिल्क कपड़े पहनी है पर वो बहुत मैली कुचली हो चुकी है। एक शाखा, एक ही पेड़ की की टहनियों को या शाखा को पकड़ के खड़ी हैं। आपके आंखों से आंसू बह रही हैं, बह रहे हैं। आपके कमल जैसे आंखें आपके आंसुओं से भीग चुका है। सुराणाम असुराणाम वा नाग गंधर्व रक्षसाम यक्षाणाम किन्नराणाम वा का त्वं भवसि शोभने का त्वं भवसि रुद्राणाम मरुतां वा वरानने वसूनां च वसूनां ही वरारोहे देवता प्रतिभासि में। आप कौन है? आपके देवताओं के संबंध है, आप राक्षसों से रिलेटेड हैं। नाग, गंधर्व, राक्षस, यक्ष, किन्नर, आप किस रेस से, किस जाति से रिलेटेड हैं? आप रुद्रों से, मरुत, वसु, किससे रिलेटेड आप हैं? किन्नु चंद्रमसाहीना पतिता विबुधालयात् रोहिणी ज्योतिषाम श्रेष्ठा श्रेष्ठ सर्व गुणान्विता। ऐसा लग रहा है कि मानो रोहिणी नक्षत्र जो सबसे चमकती हुई तारा है वो आकाश से नीचे गिर रही हो और मानो आकाश चंद्रमा से हीन हो गई हो, ऐसे सूखे और दयनीय अवस्था में है। का त्वां भवसि कल्याणी त्वमि निंदितलोचने कोपाद्वा यदि वा मोहात् भर्तारमसि ते क्षणे वसिष्ठं कोपयित्वा त्वं नासि कल्याण अरुंधति। आप कौन है कल्याणी? किसी को बहुत ही पोलाइटली बोलना होता है किसी लेडी को या पुरुष को, तो यहाँ कल्याणी मतलब कौन है आप, कल्याण प्राप्त, कल्याण पाने वाली लेडी, ऑस्पिशियस लेडी। आपकी आंखें अनिंदित हैं, सुंदर हैं। ये तो खैर महिलाओं को बात करते समय ऐसा प्राचीन काल में उनकी तारीफ की जाती थी। आप किसी गुस्से में या डिल्यूजन के कारण पति से अलग होकर के आई हैं क्या? जैसे अरुंधति, क्या महियसी अरुंधति मतलब ग्रेट अरुंधति वशिष्ठ से गुस्सा करके आई हैं। कौन पुत्र पिता भ्रात्रा भर्ता वा ते सुमध्यमे अस्मान् लोकादमुं लोकम गतम त्वमनुशोचसि। कौन है आपका बेटा, आपके पिता कौन है, आपके भाई कौन है, आपकी पत्नी कौन, आपका पति कौन है? सुमध्यमे, सुमध्यम मतलब जिसकी कमर पतली हो। इस लोक से दूसरे लोक जाने की कोई दुख है क्या? अर्थात किसी की कोई डेथ हो गई क्या? एक चीज आप जरूर ध्यान से देखिए, जानिएगा, समय के साथ, टाइम के साथ और एजेस के साथ एडजेक्टिव्स और बात करने की तरीका बदलते रहते हैं। उसमें श्लील और अश्लील की डेफिनेशन बदलता रहता है, सिविलिटी और इन अनसिविलाइज्ड वे बदलता रहता है। आप अगर प्राचीन संस्कृत लिटरेचर देखें, जब महिलाओं से बात करते हैं या पुरुषों से भी, तो उनकी वो कोई भी हो, छोटा हो बड़ा हो कैसा भी हो, वो उनके कोई ना कोई गुणों के साथ उन एडजेक्टिव बना के बात करते हैं। जैसे किसी पुरुष से बात करते हैं कि हे महाबाहु, हे लंबे चौड़े, गुण अगर हो तो वो भी बताएंगे कि सत्यवादी। इसी तरह किसी महिला के से बात करते हैं तो उनकी कोई गुण लेकर बात कर सकते हैं कि विदुषी, या जिस, जि, जैसे सुमध्यमा शब्द आता है कि जिसकी मध्यम भाग कमर जिनकी पतली है, सुंदर आंख वाली, चांद जैसे मुंह वाले, सोने जैसे चमकते हुए। तो इस तरह की एडजेक्टिव के साथ किसी भी पुरुष या महिला को संबोधन करना एक आम बात हुआ करती थी।
जैसे यहाँ इवन हनुमान भी जब बोलते हैं असित असिते लक्षण काले, जिसको कहते हैं ना हिंदी में कजरारे आंख वाली, है ना, असिता कहते हैं स्याही वाली। तो ये एक नॉर्मल बातचीत की तरीका होती है। किसी भी पुरुष या स्त्री से जब बात करते हैं कुछ एडजेक्टिव के साथ बात करते हैं, जो उनके में रियल वो चीजें हैं तो उसी के साथ बात करते हैं। तो हो सकता है आज ये चीजें थोड़ा ऑकवर्ड लगे कि भाई किसी अनजान महिला से कोई ऐसी बात करता है, अनजान पुरुष से कोई ऐसी बात करता है, पर उन दिनों ये नॉर्मल सोसाइटी के पार्ट हुआ करता। अब सीता के बारे में जहां जहां बात होती है कोई ना कोई उनकी रूप की प्रशंसा, गुणों की प्रशंसा की बात तो आती रहती है। तो क्या आपका घर में कोई किसी की डेथ हो गई है या पति से झगड़ा हो गया है जिसके कारण आप इतनी रो रही हैं या दुखी बैठी हैं? रोदनादति निश्वासात् भूमि संस्पर्शनादपि न त्वां देवी महं मन्ये राज्ञा सर्वज्ञावधारणात्। तो मुझे ये भी नहीं लग रहा है कि आप कोई ऐसे, तो आपके रूप और व्यू से लग रहा है कि जैसे आप कोई डिवाइन लेडी हो, इतने सुंदर और इतने ग्रेसफुल है, पर आप देवी हैं, आप डिवाइन लेडी हैं, ये सच नहीं है। क्यों? क्योंकि आपकी रोना, आपकी लंबी लंबी सांसें लेना, जमीन पर बैठे रहना, ये सब प्रूव करता है कि आप देवी या डिवाइन लेडी नहीं है। तो आप कौन है? व्यंजनानि च ते यानि लक्षणानि च लक्षये महष महिषि भूप भूमिपालस्य राजकन्या च मे मता। मुझे ऐसा लगता है जिस तरह की आपकी बॉडी लैंग्वेज है, बात करने की, बैठने की, उठने की जो तरीके हैं, उससे मुझे लगता है कि आप किसी राजा की महिषी है, रानी है, या किसी प्रिंसेस है, राजकुमारी है। रावणेन जनस्थानात् बलादपहृता सीता त्वमसि भद्रं ते तन्ममाचक्ष्व पृच्छतः। हे महिले, अगर आप राव वही हैं जिसको रावण ने जनस्थान से जबरदस्ती अपह, अपहरण करके ले आया था, अगर आप यही सीता हैं, कृपया मुझे जरूर बताइए कि आप वही हैं। यदि हि तव वै दैन्यं रूपं चाप्यति मानुषं तपसा चान्वितो वेश त्वं राम महिषी ध्रुवम। जिस तरह आपकी दुख दयनीयता आपके शरीर में झलकता है और आपकी जो अतिमानवीय सुंदरता, आप एक्सट्रीमली सुंदर हैं, उससे तो मुझे यही लगता है शायद आप राम की पत्नी सीता हैं।
सा तस्य वचनं श्रुत्वा राम कीर्तन हर्षिता उवाच वाक्यं वैदेही हनुमन्तं द्रुमाश्रितम्। पृथिव्यां राजसिंहानां मुख्यस्य विदितात्मनः स्नुषा दशरथस्याहं शत्रु सैन्य प्रतापिनः। hanuman की ये बातें सुन करके, राम के गुणों का कीर्तन सुन करके, कीर्तन समझते हैं ना, किसी किसी के बारे बारे में जो अच्छी चीजें हैं उसको बार बार बोलना, रिपीटेडली बोलना को कीर्तन कहते हैं। सुन करके मनी मन खुश हुई वैदेही सीता ने, जो एक पेड़ के सहारे पर खड़ी थी, तो उसने सीता से, hanuman से बोला कि धरती पर बड़े बड़े राजाओं में श्रेष्ठ, शत्रुओं के सैन्यों को कुचलने वाले राजा दशरथ की मैं बहू हूं। दुहिता जनकस्याहं वैदेहस्य महात्मनः सीतेति नाम नाम्नाहं भार्या रामस्य धीमत। और मैं जनक की बेटी, जनक जो कि महात्मा वैदेही वैदेह है, सीता हूं, और मैं विद्वान ज्ञानी राम की पत्नी सीता हूं। एक चीज आप नोट करेंगे, वो भी आपको पता चलेगा जो हमारे एक ट्रेडिशनल कल्चर है, क्या कि जब कोई अपने आप को इंट्रोड्यूस कराते हैं, सीता दो तीन बार अपने आप को इंट्रोड्यूस कराई और हमेशा पहला पहला क्या बोला कि मैं दशरथ की बहू हूं, मैं जनक की बेटी हूं। तीसरे नंबर पर बोलती है मैं राम की पत्नी हूं। वो कभी भी पहले आंसर में नहीं बोलती कि मैं राम की पत्नी सीता हूं। तो एक जो हमारे यहाँ ट्रेडिशन रहा है, अपने घर की जो सीनियर मोस्ट मेंबर है, सबसे पहले आप उनके उनके साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करेंगे। तो ये सीता की ये ये, ये ट्रेडिशनल जो जो इंट्रोडक्शन है अपने आप में बारे में, और ये बार बार होता है, वो ध्यान रखिए। पहले मेरे ससुर का नाम लेती हैं, फिर पिता का नाम लेती हैं, तीसरी बार में हमेशा राम के नाम लेती है कि मैं राम की पत्नी हूँ। उसके बाद तो बाकी लोग आएंगे, सपोज राम मेरा देवर है वगैरह वगैरह, वो सब तीसरे चौथे पर आते हैं। वो सीधा बोल सकते थे कि मैं राम की पत्नी सीता हूँ, पर उस समय इसी तरह की आ, संस्कार या उस तरह की पैटर्न हुआ करता था। इवन आज भी आज भी जो थोड़े ट्रेडिशनल माहौल में रहते हैं वो अपने आप को अपनी पति या पत्नी से सेकंड या थर्ड सेंटेंस में बोलते हैं। पहले सेंटेंस में तो अपनी पिता माता या अपने सास ससुर को नाम से आइडेंटिफाई करते हैं, फिर पति या पत्नी के नाम से बोलते हैं। तो ये एक अच्छी चीज है कि जिससे कि आप अपने फैमिली की जो हायरार्की है, जो जो हेरिडिटरी है, उसके साथ आप आपको हमेशा कनेक्ट करके देखते हैं, न कि भाई मेरी शादी हो गई और मैं और मेरी पत, पति मेरी पत्नी दुनिया यही है, ना आगे कुछ है ना पीछे कुछ है <laughs> है ना। तो पर जो एक यहाँ फैमिली को रेस्पेक्ट करने की थी, आज भी है, बहुत सारे लोग वेस्टर्न उसमें वो हो रहे हैं, पर आज भी है कि अपनी आइडेंटिटी इवन आफ्टर मैरिज, अपनी आइडेंटिटी अपने पिता माता, अपने सास ससुर, फिर थर्ड आपके पति पत्नी के नंबर आते हैं, फोर्थ में आपके बच्चे आ सकते हैं, तो आगे जो भी आते हैं। तो ये सीता की एक बात तीन चार बार मैंने देखा उनके स्टेटमेंट में, तो वो हमेशा पहले दशरथ की बहू, फिर जनक की बेटी, फिर राम की पत्नी, वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करती है। समा द्वादश तत्राहं राघवस्य निवेशने भुञ्जाना मानुषान् भोगान् सर्वकाम समृद्धिनि तत्र त्रयोदशे वर्षे राज्येनेक्ष्वाकुनन्दनम् अभिषेचयितुं राजा सोपाध्यायः प्रचक्रमे। मैं राघव के घर में, राम के घर में, मतलब अयोध्या में बारह साल तक भोग भोगा, बारह मनुष्य वर्षों तक मैंने सब तरह के सुख समृद्धि का भोग भोगने के बाद तेरहवां साल जब शुरू हुआ, तेरहवें साल में इक्ष्वाकु नंदन रा, राम के जब अभिषेक होना था, राज्याभिषेक होना था, राजा और गुरुदेव वगैरह विचार कर रहे थे अभिषेक करने की, तभी राम और सीता के विवाह के बाद बारह साल तक वो अयोध्या में रहे। तेरहवें साल के शुरुआत में, क्योंकि हमारे यहाँ वर्ष का आरंभ, नया साल कब होता है? चैत्र शुक्ल प्रतिपद, है ना, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष का पहला जो दिन होता है वही होता है हमारा नया साल। आज भी जो पारंपरिक भारतीय, अभी धीरे धीरे तो लोगों में अवेयरनेस आने लगा, अब लोग सेलिब्रेट भी करने लगे हैं धीरे धीरे। तो वो जो वसंत ऋतु में वसंत ऋतु में पड़ता है। और तभी वो चैत्र मास का प्रथम दिन आया और वही दिन चुना गया था किसके लिए? राम के राज्याभिषेक के लिए। तो तेरहवां साल की जब शुरू ही हुआ था पहला दिन, उसी दिन उनको वनवास के लिए निकलना पड़ा। तो बारह साल तक उन्होंने अयोध्या में वो रहे। तस्मिन् संभ्रियमाणे तु राघवस्याभिषेचने कैकेयी नाम भर्तारं देवी वचनमब्रवीत्। न पिबेयं न खादेयं प्रत्यहं मम भोजनम एष मे जीवितास्यांतो रामो यदि अभिषिच्यते। और जैसे ही राम का अभिषेक होना ही वाला था, तस्मिन संभ्रियमाणे, उसके लिए सारे संभार प्रिपरेशन हो रहे थे, सामग्रियां इकट्ठी की जाई थी, तभी देवी कैकेयी, देवी और अपने से बड़ों को देवी कहा जाता है, देवी कैकेयी अपने पति से बोला कि ना मैं पानी पीऊंगी ना मैं खाना खाऊंगी, मैं हमेशा के लिए खाना छोड़ दूंगी और आवश्यक पड़े, जरूरत पड़े तो मैं अपने जीवन भी त्याग दूंगी अगर राम का अभिषेक हुआ तो। यत्तदुक्तं त्वया वाक्यं प्रीत्या नृपति सत्तम तच्चेन्न वितथ कार्यं वितथं कार्यं वनं गच्छतु राघव। स राजा सत्यवाग्देव्या वरदान मनोस्मृत स्मरन् मुमोह वचनं श्रुत्वा कैकेय्याः क्रूरमप्रियम्। देवी कैकेयी के इस क्रूर और अप्रिय बातों को सुन करके राजा ने बहुत कोशिश किया कि कि कैकेयी को समझाया जाए कि राघव वन को न जाए, पर जब कैकेयी नहीं मानी तो सत्यवाणी पर टिके रहने वाले मेरे ससुर मतलब राजा दशरथ कैकेयी के वचन सुन करके वो बेहोश हो गए। ततस्थु स्थविरो राजा सत्य धर्मे व्यवस्थित ज्येष्ठम यशस्विनं पुत्रम रुदन राज्यमयाचत। सपितुर्वचनम श्रीमान अभिषेकात् परम प्रियम मनसा पूर्वमासाद्य वाचा प्रतिगृहीतवान। तब जब मोह से वापस आए, मूर्छ फेंट होने के बाद जब वो वापस नॉर्मल हुए, जो कि सत्य धर्म पर टिके रहने वाले दशरथ अपने बड़े बेटे यशस्वी फेमस पुत्र को रोते हुए भीख मांगा, तब अपने पिताजी के वचन को सुन करके अभिषेक जहां जी कोरोनेशन होने ही वाला था, कोरोनेशन से ठीक पहले तो उन्होंने अपने मन से ये विचार बनाया और उन्होंने दश अपने पिता की बात को मान ली। क्यों मान ली? दद्यात्न प्रतिगृह्णीयात्न ब्रूयात् किंचिद अप्रियम अपि जीवित हेतुर्वा राम सत्य पराक्रम। राम की जो स्ट्रेंथ है वो क्या है? वो देते हैं, न प्रतिगृह्णीयात, वो कभी कुछ लेते नहीं है, न ब्रूयात किंचित अप्रियम, कभी किसी से वो कड़वा बोलते नहीं है, और अपने जीवन भी देने को तैयार होते हैं, पर अपने सत्य पर टिके रहने वाले होते हैं। तो राम ने क्या किया? सविहाय उत्तरयाणि महारानी महायशः विसृज्य मनसा राज्यम जनन्यै माम समादिशत। तब उन्होंने उसी समय अपने महंगे महंगे जो कपड़े थे, ऊपर के गारमेंट्स थे, उत्तरीय जिसको चुन्नी वगैरह कहते हैं, उसको उन्होंने उतार के रख दिया और मनी मन जननी के लिए, अपनी माँ के लिए राज्य को सौंप दिया। साहम तस्याग्रतस्तूर्णम प्रस्थिता वनचारिणी नहीं मे ते नहीं नाया वास स्वर्गे पिरोचते। और मैं भी उनके साथ जंगल में चल पड़ी, जबकि मुझे आना का रूल नहीं था, पर मैं उनके बिना स्वर्ग में भी रहना मेरे लिए अच्छा नहीं लगता था, मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता उनके बिना मैं स्वर्ग में रहूं, तो अयोध्या में किया, इसीलिए मैं भी वनचारिणी बन के उनके साथ आ गया। तो प्रागेव तु महाभाग सौमित्रिर्मित्रनंदनः पूर्वजस्यानुयात्रार्थे द्रुमाचिरैरलंकृत। और आगे आगे सुमित्रा का बेटा, अपने मित्रों को खुश रखने वाले लक्ष्मण अपने भाई की यात्रा के लिए भी वो आगे आगे चलने लगे, और वो भी द्रुमचीर, पेड़ों के छाल पहनने लगे, पेड़ों के छालों से अलंकृत होने लगे। ते वयं भर्तुरादेशं बहुमान्य दृढ़ प्रता प्रविष्टा स्म पुरा दृष्टं वनं गंभीर दर्शनम। और पिताजी के आदेश को मान करके हम लोग जंगल में घुसने लगे, और भयानक जंगल में पूरा अदृष्टम, ऐसा जंगल जो जिंदगी में हमने कभी देखा ही नहीं था, ऐसे जंगलों में हम घुसने लगे। वसतो दंडकारण्ये तस्याः मितौ मितौजसः रक्षसा अपहृता भार्या रावणेन दुरात्मना। और वहीं जब दंड का जग अरण्य में, दंडक जंगल में हम रह रहे थे, तभी इस राक्षस रावण के द्वारा मेरी अपहरण की कर दी गई। और अब द्वौ तेन मे कालो जीवितानुग्रह कृत, मेरे लिए दो महीने का दया का जीवन दान दे रखा है। मतलब दो महीने जीने के लिए टाइमलाइन दे रखा है। ऊर्ध्वम द्वाभ्याम तो मासाभ्याम ततस्त्यक्ष्यामि जीवितम, दो महीना जिस दिन पूरा होगा उसके अगले दिन मेरा जीवन चला जाएगा, क्योंकि वही धमकी दे करके वो गया है कि आज से दो महीने के अंदर अंदर अगर तुम नहीं मान गई मेरी पत्नी होने के लिए तो तुम्हें उसके ठीक अगले दिन तुम्हें हम मार डालेंगे, काट डालेंगे। तो ये मेरा जीवन है। इस तरह सीता ने अपनी इंट्रोडक्शन दिया जब राम हनुमान के ऊपर थोड़ा उनको भरोसा हुआ। अब हनुमान की तस्या तद्वचनं श्रुत्वा हनुमान हरिपुंगवः दुःखा दुःखा विभूताया सांत्वमुत्तरमब्रवीत्। वानरों में श्रेष्ठ हनुमान ने सीता की ये बातें सुन करके और सीता के दुख से खुद ही ओवरवेल्म्ड हो करके सीता को आश्वासन देने के लिए, कंफर्ट करने के लिए ये बातें बोली। अहम रामस्य संदेशात् देवी दूतस्त्ववागतः वैदेही कुशली रामस्त्वां च कौशलमब्रवीत्। हे देवी, राम के संदेश से, राम की मैसेज लेकर के मैं यहाँ आया हूं, दूत बन के आपके पास। हे वैदेही, विदेह की कन्या सीता, राम कुशली हैं, राम ठीक ठाक हैं। त्वाम च कौशलम अब्रवीत, और आपके बारे में भी कुशल क्षेम अच्छा भला पूछा है कि आप कैसे हैं, क्या हैं, ये भी पता लगाने के लिए बोला है। यो ब्रह्ममस्त्रम वेद, ये ध्यान से देखिए राम के बारे में कोई इंटरेस्ट। यो ब्रह्ममस्त्रम वेदांश्च वेद वेद विदाम वरः सत्वाम दाशरथि रामो देवी कौशलम अब्रवीत। हे देवी, जो वो राम जो ब्रह्मास्त्र को भी जानते हैं, जो वेदों को के भी विद्वान है और वेदों के विद्वानों में भी विद्वान है, बहुत बड़े विद्वान है, वो दाशरथी दशरथ के बेटे राम ने आपके बारे में कौशल पूछा है। कौशल मतलब आपके हालचाल पूछा है, आप कैसे हैं, क्या है, ये पूछवाया है। और लक्ष्मणश्च महातेजा भर्तुस्ते अनुचर प्रिय कृतवान शोक संतप्त शिरसा ते अभिवादनम। और बहुत तेजस्वी लक्ष्मण, आपके पति राम के अनुचर, पीछे पीछे चलने वाले प्रिय, वो भी बहुत दुखी हैं, शोकातुर हैं, परेशान हैं, संतप्त हैं, अंदर अंदर जल रहे हैं। उन्होंने भी अपनी सर झुका के आपको अभिवादन, अभिवादन मतलब ग्रीट किया है, प्रणाम किया है।
सातयोः कुशलम देवी निशम्य नरसिंहयोः प्रतिसंहृष्ट सर्वांगी हनुमंतमथाब्रवीत्। जब राम और लक्ष्मण के बारे में हनुमान से ये अच्छी अच्छी बातें सुनी, प्रीति संहृष्ट सर्वांगी, मानो सीता के हर अंग अंग में खुशी दौड़ने लग गई। ऐसे पूरे मन से खुश हुई सीता हनुमान से बोला, कल्याणी बत गाथेयम लौकिकी प्रतिभाति में एति जीवंतमानंदो नरम वर्ष शतादपि। सीता ने कहा कि ऐसी एक कहावत है, ऐसी एक हियर सेइंग है, अंग्रेजी में कहते हैं एडेज है ना, प्रोवर्ब, और वो बड़ी कल्याणी, बहुत ही बहुत ही अच्छी, बहुत ही मंगलदायक कहावत है, लौकिक कहावत, आम लोगों की कहावत। क्या है? एति जीवंतम आनंदो नरम वर्ष शतादपि। मतलब सौ साल भी बीत जाए, कभी ना कभी खुशी तो आती ही आती है। मतलब जीवन में अगर खुशी ना भी हो ना, पेशेंस रखो, कभी ना कभी तो सुख वापस आएगा ही आएगा। सौ साल भी बीत जाए, खुशी तो वापस आएगा ही आएगा। तो सीता का ये कहने का मतलब है, ये जो आम बातचीत में ये जो प्रोवर्ब यूज होता है, शायद ये सच है, मेरे जीवन में तो सच हो गया। कुछ दिन पेशेंस रखने के रखने के बाद आज मुझे ये खुशी का खबर मिला। मतलब ऐसा तो लगा था कि ये रात कभी खत्म नहीं होगी, पर अब थोड़ी सी हल्की सी किरण दिखने लग गए हैं। तया समागते तस्मिन् प्रीतिरुत्पादिताद्भुता परस्परेण चालापम विश्वस्तौ तौ प्रचक्रतुः। कि दोनों के ये बातचीत से दोनों के अंदर एक ट्रस्ट डेवलप होने लगा, म्यूचुअल ट्रस्ट। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हनुमान का था कि वो सीता का ट्रस्ट जीत सके कि मैं कोई मायावी नहीं, रावण नहीं, मैं रियली राम के द्वारा भेजा गया एक मैसेंजर हूं। तो ये ट्रस्ट धीरे धीरे बिल्ड होने लगा, ये बड़ी अच्छी चीज थी। पर बीच बीच में सीता को अभी भी डाउट होता है, तो जैसे ही डाउट होता है सीता फिर चुप होकर के आंखें नीचे करके वो पेड़ से दूर भाग चली जाती है। तस्यास्तत् वचनं श्रुत्वा हनुमान हरियूथपः सीताया शोक दीनाया समीपम उपचक्रमे। और हनुमान बहुत समझदार है, वाइज है, इंटेलिजेंट है। वो सीता को देखते हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज को स्टडी करते हैं। देखा सीता जी थोड़ी सी अभी ट्रस्ट बिल्ड हुआ तो थोड़ा सा और नीचे उतरे। अचानक वो पास आएंगे तो वो घबरा कर बेहोश हो जाए, तो थोड़ा सा और क्लोज आए। और यथा यथा समीपम स हनुमान उपसर्पति तथा तथा रावणम सा तम सीता परिशंकते। पर प्रॉब्लम है, हनुमान जैसे ही थोड़ा क्लोज आता है, सीता को दोबारा डाउट पैदा हो जाता है, फिर वो फिर घबराने लगती है। अहो धिक दुष्कृतमिदं कथितं हि यदस्य मे रूपांतरमुपागम्य स एवायं हि रावण। ओ धिक्कार है मुझे, मैं फिर फंस गई। ये रावण अपना रूप बदल के आया हुआ था और मैं फिर फंस गई, इसको अपनी बातें बताने लग गई। फिर वो दुखी हो गई। ताम अशोकस्य शाखां सा विमुक्त्वा को शोक कर्षिता तस्यामेवानवद्यांगी धरण्याम समुपाविशत। अभी तक जब हनुमान से बात कर रही थी तो खड़े होकर एक पेड़ को, जो पेड़ को पकड़ के अपना सहारा दे करके, क्योंकि कमजोर हो गई है तो पेड़ की सहारे से खड़ी होकर के थोड़ी थोड़ी बात कर रही थी। फिर जब हनुमान थोड़ा सा नीचे आए, फिर घबराई, अपने आप को धिकारने लगा और फिर दुखी होकर के उस पेड़ को छोड़ करके धरती में फिर बैठ गई मुंह नीचे करके और रोने लगी। हनुमान अपि दुखार्तम ताम दृष्ट्वा भयमोहिताम अवद अवंदत महाबाहु ततस्ताम जनकात्मजम। जब हनुमान ने देखा दुख से बहुत ज्यादा ओवरवेल्म्ड और डरी हुई सीता ऐसी हालत में है, हनुमान ने उनको हाथ जोड़ करके वंदना पूर्वक बोला, सा चैनम भय वित्रस्ता भूयो नैवाभ्युदैक्षत। पर सीता फिर डर के मारे नीचे मुंह कर लिया। अब वो हनुमान को ना देखे ना हनुमान से बात करे, मतलब जिसको कहते हैं ना मूड स्विंग, वो इतनी फास्ट हो रही है, एक एक मिनट में यकीन कर रही है, एक एक मिनट में यकीन गायब हो जाती है। फिर मुंह नीचे करके बैठ गई, फिर उन्होंने देखना ही बंद कर दिया हनुमान को। तम दृष्ट्वा वंदमानम तो सीता शशि निभानना अब्रवीत् दीर्घमुच्छ्वस्य वानरम मधुरस्वरा।
मायां प्रविष्टो मायावी यदि त्वं रावण स्वयं उत्पादयसि मे भूय संतापम तन्न शोभनम। फिर हनुमान तो इधर हाथ जोड़ के भक्ति भाव से पेड़ पर बैठा है। चंद्रमा के समान मुंह वाली सीता ने लंबी सांस लेकर के बड़े मीठे स्वर से उस वानर को बोला कि हे रावण, तुम मायावी हो। यदि तुम रावण मायावी माया के माया वेश बदल करके यहाँ आए हुए हो मुझे डराने के लिए, ये तन्न शोभनम, ये अच्छी बात नहीं है। स्वं परित्यज्य रूपम य परिव्राजक रूपधृत जनस्थाने मया दृष्ट त्वं सैवासि रावण। तुम वही रावण हो ना जो जनस्थान में अपना राक्षस रूप बदल करके परिव्राजक सन्यासी का रूप धारण करके मेरे पास आया था। देखो, उपवास कृशाम दीनाम काम रूप निशाचर संतापयसि मां भूय संतप्ताम तन्न शोभनम। देखो, मैं वैसे ही भूखे प्यासे रहने के कारण कमजोर हो चुकी हूं, उसके बावजूद तुम मुझे और घबरा रहे हो, डरा रहे हो, टेरराइज कर रहे हो। तन्न शोभनम, ये अच्छी बात नहीं है। अथवा नैनत्तेवं हि यन्मया परिशंकितं मनसो हि मम प्रीति रुत्पन्ना तव दर्शनात्। अभी अभी डर रही थी <laughs> फिर अपने मन को फिर समझाई, नहीं नहीं नहीं, कहीं मैं अननेसेसरी अनावश्यक डाउट तो नहीं कर रही। क्यों? क्योंकि अगर रावण होता, एक होता है ना आपकी इंटरनल इंट्यूशन, तो मेरे अंदर से डर होता, पर इसको देखकर तो मुझे अंदर से खुशी हो रही है, प्रीति हो रही है, तो ये रावण नहीं हो सकता। यदि रामस्य दूतस्त्वं आगतो भद्रमस्तु ते पृच्छामि त्वां हरिश्रेष्ठ प्रिया राम कथा हि मे। अच्छा बताओ, यदि तुम सचमुच राम का दूत हो, दूत बन के आए हो, भद्रम ते अस्तु ते, तुम्हारा कल्याण हो, तुम्हारा भला हो, पर मैं तुमसे पूछता हूं हे वानरों में श्रेष्ठ, मुझे राम के बारे में सुनना बड़ी प्यारी है, मुझे राम के बारे में कोई बताए तो मुझे बड़ी अच्छी लगती है। गुणान रामस्य कथय प्रियस्य मम वानर। तो फिर ऐसा करो, तुम राम के बारे में बताओ, राम के गुणों के बारे में बताओ। चित्तम हरसि में सौम्य नदी कूलम यथारय, जैसे नदी के किनारे को पानी की जो लहरें हैं वो खाती रहती है, तोड़ती रहती है, नष्ट करता रहता है।
गायब करता रहता है, इसी तरह राम के बारे में जब कहीं कोई बात होती है तो मेरा मन भी धीरे धीरे गायब होता रहता है, अर्थात मुझे बड़ा अच्छा लगता है, सुकून मिलता है। अहो स्वप्नस्य सुखता या अहमेवं चिराहृता प्रेषितं नाम पश्यामि राघवेण वनौकशम। फिर अच्छा, ये दो स्टेटमेंट हो गया। पहले सोचा कि ये रावण है, फिर सोचा कि नहीं अच्छा तुम असली हनुमान हो, अगर राम का दूत हो तो बताओ। फिर तीसरा उनका मूड मूड स्विंग हुआ, वो कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं स्वप्न देख रहा हूं और स्वप्न में सुख मिल रहा है, क्योंकि पर सुख में कैसे, स्वप्न कैसे देख सकती हूँ? मेरे स्वप्न देखना तो कितने सालों से गायब है, क्योंकि जब से मैं यहाँ आई हूँ कभी सोई नहीं हूँ, और जो सोई नहीं हूँ तो सपना देख भी नहीं सकता। तो मैं राघव के द्वारा भेजा गया इस जंगली जंगली मनुष्य या जंगली व्यक्ति को कैसे मैं देख सकता? स्वप्ने पि यद्यहं वीरं राघवं सह लक्ष्मणं पश्येयं नावसीदेयं सपनोपि सप मम मत्सरी। देखिए बड़े इंटरेस्टिंग है ये श्लोक, कवि की स्टाइल देखिए वाल्मीकि की। स्वप्न में भी मैं अगर राम और लक्ष्मण के साथ देख लूं ना, ड्रीम भी देख लूं, नावसीदेयम, तो भी मुझे बेचैन नहीं होगी, तो भी ये जो जो मैं दुख से गुजर रही हूं वो मुझे नहीं होता, मैं खुश हो जाती। पर ये स्वप्न भी मेरे से जलती है, जलना समझते हैं ना, ईर्ष्या करती है, मतलब मुझे सब, मेरे पास सपना आती ही नहीं है। नाहम स्वप्नमिमं मन्ये स्वप्ने दृष्ट्वा हि वानरम न शक्योभ्युदय प्राप्तुम प्राप्तश्चाभ्युदयो मम। फिर सोची, चौथी स्टेटमेंट बदला, नहीं मैं स्वप्न नहीं देख रही, क्योंकि कहते हैं कि सपने में अगर वानर आए तो अभ्युदय नष्ट हो जाता है, जो आपकी लाइफ में जो जो खुशी है, जो अच्छाइयां है, वो नष्ट हो जाती है सपने में बंदर को देखने से, वानर को देखने से। पर मुझे तो लग रहा है कि मुझे, मैं अंदर से खुश हो रही हूँ, मुझे लग रहा है जैसे कि अभ्युदय, अच्छी चीजें घटने वाली है। तो वानर तो मतलब मैं सपने में नहीं हूं, फिर क्या है मेरा? किन्नो स्यात् चित्तमोहोयम, तो क्या ये मेरा डिल्यूजन ऑफ माइंड है, <coughs> चित्त का मोह है? भवेत वात गति स्तूयम, या ये जो आयुर्वेद में बताया जाता है वात गति, जो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, मेंटल इम्बैलेंस है मेरी। उन्माद जो विकारो वा, या पागलपन के कारण कोई दौरा पड़ रहा है मुझे। स्यादियम मृगतृष्णिका, या ये कोई मिरेज है, रेगिस्तान की जो मृगमरीचिका है। अथवा नायम उन्मादो, आ, नहीं नहीं, ये ये उन्माद नहीं हो सकता, पागलपन इंसेनिटी नहीं हो सकता। मोह भी, ये डिल्यूजन भी नहीं है। उन्माद लक्ष्मण लक्षण, और कोई किसी तरह की डिल्यूजन की भी कोई डाउट नहीं है। संबुद्धे चाहम आत्मानम इयम चापि वनौकशम, मैं तो लग रहा है कि मैं मैं ठीक ठीक, आंखें मेरी ठीक है, शरीर ठीक है, मैं सामने इसको साफ साफ देख पा रही हूँ और मैं स्वप्न में नहीं हूँ, नींद में नहीं हूँ, और ये वानर जो है सीधा जिंदा दिखता है। कभी कभी जब आप बहुत शॉक्ड होते हैं ना, कोई चीज अनएक्सपेक्टेड, तो आप अपने आप को ना चिट्ठी करते हैं कि भाई मैं, मैं सचमुच सपने कहीं जिंदा हूँ कि सपने में हूँ कि कहीं हूँ। तो तो ये जो सीता की जो आप देख रहे हैं, जो साइकोलॉजिकल जो जो क्या कहते हैं रोलर कोस्टर है ना, जो जो बार बार चेंज होती रहती है। तो कितना मुश्किल है किसी को ट्रस्ट करना, कितना मुश्किल है कि मेरे साथ कुछ अच्छा भी हो सकता है ये मानना, क्योंकि जब आप हंड्रेड परसेंट होपलेस हो चुके हो, जब आप शत्रुओं के बीच में रहते हो, ऐसे शत्रु जो इतने ताकतवर है, तो आप सोच ही नहीं सकते, इवन पॉइंट वन परसेंट भी सोच नहीं सकते हो कि मेरे साथ भला होगा। तब ये एक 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 फेज होता है कि आप हंड्रेड परसेंट डिसट्रस्टेड ट्रस्ट की ओर आने में आपको काफी टाइम लग जाता है। छुड़ाने जाते हैं या बचाने जाते हैं, वो उनकी डिप्लोमेसी या उनकी ट्रेनिंग स्किल ऐसी होनी चाहिए। करते भी हैं जो ट्रेंड होते हैं बचाने, तो कैसे पुलिस वालों की भी होती है कि कैसे वो उस उसके ट्रस्ट को जीतें और फिर उसको उधार करें। तो हनुमान की भी जो समस्या है और सीता की जिस तरह की इंटरनल प्रॉब्लम है, बड़ी खूबसूरत ढंग से वाल्मीकि इसको रख रहे हैं। इत्येवं बहुधा सीता संप्रधार्य बलाबलं रक्षसां कामरूपत्वात् मेने तं राक्षसाधिपम्। इस तरह सीता ने मन ही मन बहुत तरह के स्ट्रेंथ और वीकनेस को अच्छी तरह सोच समझ के ये डिसाइड किया। क्या डिसाइड किया कि ये रावण ही है, ये रूप बदल के आया है। सीता ने एट द एंड यही डिसाइड किया, ये रावण है रूप बदल के, काम रूपत्वात्, अपने इच्छा के अनुसार रूप बदलने वाले ये रावण ही है। एताम बुद्धिम तदा कृत्वा सीता सा तनु मध्यमा न प्रति व्याजहाराथ वानरम जनकात्मजा। जनक की बेटी सीता इस तरह मन में समझ सोच करके अब वानर से बात करना बंद कर दिया। जो एक डायलॉग शुरू हुई थी वो फिर बंद हो गया। सीतायाश्चिंतितं बुद्ध्वा हनुमान मारुतात्मजः श्रोत्रानुकूलैर्वचनैः तदा तां संप्रहर्षयत्। जब सीता की इस उधेड़बुन को, इस परेशानी को हनुमान ने ठीक ठीक समझा तो उन्होंने कान को सॉरी कान को अच्छे लगने वाले बातों से सीता को खुश करने की कोशिश की। सीता के कान को किन चीजों से खुशी मिलती है? राम की तारीफ करने से। आदित्य इव तेजस्वी लोककांत शशि यथा राजा सर्वस्य लोकस्य देवो वैश्रवणो यथा विक्रमेण उपपन्नश्च यथा विष्णुर्महायशा सत्यवादी मधुरवाग्देवो वाचस्पतिर्यथा रूपवान सुभग श्रीमान कंदर्व इव मूर्तिमान। तो राम की तारीफ कर रहे हैं। वो राम जो सूरज के समान तेजस्वी है, जो चंद्रमा के समान लोगों को शीतलता खुशी देने वाले हैं, जो वैश्रवण के तरह, कुबेर के तरह सारे अपने राज्य को अच्छी तरह राजा है, राज करने वाले, जो वीरत्व में विष्णु जैसा है, जो मीठा बोलने में और सत्य बोलने में बृहस्पति जैसा है, जो रूप में कंदर्प कामदेव जैसा है, स्थान क्रोध प्रहर्ता च श्रेष्ठ लोके महारथ बाहुच्छायाम अवष्टब्धो यस्य लोको महात्मन महात्ममान। जो अपने सही टाइम और प्लेस पर ही गुस्सा करते हैं, वो गुस्सा हो, प्यार हो, वो नफरत हो या अपनापन हो, वो ईर्ष्या हो, द्वेष हो, जो भी जो भी आप नाम लीजिए, ये कोई ना अच्छा होते हैं ना खराब होते हैं। अच्छा और खराब इनका होता है गलत टाइमिंग, गलत प्लेस और गलत क्वांटिटी, है ना। और देखिए बड़ा खूबसूरत एग्जाम्पल दिया राम के बारे में। क्या दिया? स्थान क्रोध, गुस्सा, मतलब जो अच्छे लोग कौन है? जिनका गुस्सा एक्यूरेट टाइम और प्लेस पर होता हो।
गुस्सा ना करना कोई सेंस नहीं बनता, पर आपकी गुस्सा करें, कितना करें, कहां करें, कब करें, ये आपको पता हो, देन आपका गुस्सा भी अमृत होता है, है ना। हर चीज की यही है, हर चीज की ये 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 है कि जो भी चीजें अच्छा या बुरा है सब नेचुरल है, प्राकृतिक है, और जो भी प्राकृतिक है उसका कोई ना कोई पर्पस या उद्देश्य जरूर है। हमारी प्रॉब्लम है जब हम विदाउट एनी कॉन्टेक्स्ट, स्थान काल पात्र को भूले, सिर्फ इमोशनली ओवरवेल्म्ड होकर हम कोई कि इस तरह की चीजें करते हैं तो नुकसान करता है। उसमें तो प्यार करना भी खतरनाक होता है जब आप सही क्वांटिटी में, सही जगह, सही टाइम पर, सही क्वांटिटी में प्यार नहीं करते तो वो प्यार भी खतरनाक ही होता है। तो कोई भी अच्छी या बुरी इमोशनल चीजें हो, उसका सही यूज करना ही अच्छा फल देने वाला होता है। और ये अच्छे लोगों के एडजेक्टिव में आता है क्या? स्थान क्रोध, ये जो शब्द दिया ये बड़े इंटरेस्टिंग शब्द है। तो वो राम जो सही समय पर सही व्यक्ति पर गुस्सा करने वाले, जो प्रहरता, जो दूसरों दुष्टों को पनिशमेंट देने वाले, जो रथ चलाने में माहिर हैं, ग्रेट रथी हैं, जिनकी बाहु की छाया के नीचे आप निश्चिंत हो सकते हैं। अपकृष्याश्रम पदान मृग रूपेण राघवम शून्य येनापनीतासि तस्य द्रक्ष्यसि यत् फलम। उस राम को मृग रूपक राक्षस के द्वारा भटकाकर आपको जिसने उठा करके ले आया, आप देखेंगे उसका फल क्या होगा। अब आप देखेंगे। न चिरात रावणम संख्येयो वधिष्यति वीर्यवान रोष प्रमुक्तैरिषुभिर्ज्वलद्भिरिव पावकै तेनाहं प्रेषितो दूत स्वत्सकाशामिहागतः तद्वियोगेन दुःखार्तः स त्वां कौशलमब्रवीत्। बहुत ही जल्दी, ज्यादा देर नहीं है। संख्या कहते हैं लड़ाई, लड़ाई के मैदान में <clears throat> वीर्यवान वीर राम उस रावण को मारेंगे। किससे मारेंगे? अपने गुस्से के गुस्से से निकाले गए आग जैसे बाणों से मारेंगे।
ऐसे रावण के, सॉरी, ऐसे राम के द्वारा मैं दूत के रूप में आपके पास भेजा गया हूं। वो त्वद वियोगेन, आपके सेपरेशन से, आपके वियोग से बहुत ही दुखी हैं और आपके बारे में कुशल क्षेम मतलब आपकी हालचाल पूछा है। लक्ष्मणश्च महातेजा सुमित्रानंद वर्धनः अभिवाद्य महाबाहु सत्वां कौशलमब्रवीत्। रामस्य च सखा देवी सुग्रीवो नाम वानरः राजा वानर मुख्यानां सत्वां कौशलमब्रवीत्। महातेजस्वी सुमित्रा का खुशी बढ़ाने वाला लक्ष्मण भी आपको अभिवादन सर झुका के नमस्कार करके आपकी कुशल क्षेम पूछा है। राम का मित्र सुग्रीव जो वानर राज है, उन्होंने भी आपके बारे में कुशल क्षेम पूछा है। नित्यम स्मरति रामस्त्वां ससुग्रीव सलक्ष्मण। राम आपको रोज याद करते हैं देवी, सुग्रीव और लक्ष्मण के साथ हैं और आपको रोज नित्यम स्मरति। दिष्ट्या जीवसी वैदेही राक्षसी वशमागता। और ये हमारा सौभाग्य है, दिष्ट्या सौभाग्य से, it's our luck, क्या कि वैदेही जीवित हैं, राक्षसियों के बीच में रहते हुए भी वैदेही सीता आप जीवित हैं, ये हम सबके लिए बड़ा बड़े लक की बात है। नाचिराद् रक्षसे रामं लक्ष्मणं च महाबलम मध्ये वानर कोटीनां सुग्रीवं चामितौजसम। आप बहुत ही जल्द, ज्यादा देर नहीं है, आप देखेंगे राम को, वीर लक्ष्मण को, और उनके बीच में वानरों की राजा सुग्रीव को, और उनके बीच में करोड़ों वानरों को आप जल्दी देखेंगे, लड़ाई करने आएंगे। और मैं कौन हूं? अहम सुग्रीव सचिव हनुमान नाम वानरः प्रविष्टो नगरे लंकां लंघयित्वा महोदधिम। मैं उस वानर राज सुग्रीव का मंत्री हूं, सेक्रेटरी हूं, मिनिस्टर हूं। मेरा नाम हनुमान है। मैं इस बड़े से महासागर को पार करके इस लंका में प्रवेश किया हूं। कृत्वा मूर्ध्नि पदन्यासं रावणस्य दुरात्मनः त्वां द्रष्टुमुपायातोऽहं समाश्रित्य पराक्रमम्। मैं अपने बल और पराक्रम के सहारे इस दुष्ट रावण के सर पर पैर रख के, बोला सचमुच नहीं रख के, समुंदर को पार करके मैं आपको देखने के लिए यहाँ उपस्थित हूं।
नाहमस्मि तथा देवी यथा माम अवगच्छसि। हे देवी, मैं वैसा नहीं हूं जैसा आप समझ रही। विशंका त्यज्यताम ऐसा, आप वो डाउट, जो शंका है, सस्पिशियस सस्पिशियन है मेरे प्रति, वो आप छोड़ दीजिए। श्रद्धत्स्व वदतु मम, मेरी बात को यकीन करिए, मेरी बात को ट्रस्ट करिए, मैं वही हूं, हनुमान हूं, मैं वो नहीं हूं। तो हनुमान और सीता की ये बातचीत से अभी धीरे धीरे सीता का ऑलमोस्ट हनुमान ने ट्रस्ट जीतना शुरू कर दिया। अगले बार हम जानेंगे सीता को अभी भी डाउट है, तो सीता कहती है कि ऐसा करिए, आप बताओ, अगर आप राम ने भेजा है, आप बताओ राम से आप कैसे मिले, लक्ष्मण से कैसे मिले, राम लक्ष्मण के शरीर, उनकी जो बॉडी को डिस्क्राइब करिए, देखने में कैसे हैं, चलते कैसे हैं, रूप कैसा है, ये सुग्रीव कौन है, आपको कहाँ मिले, ये सब चीजें आप डिटेल में बताओ, फिर मैं मानूंगा। तो उसके बाद जब हनुमान बताते हैं तो सीता को यकीन होता है। फिर जब एक बार सीता की ट्रस्ट हनुमान जीत लेते हैं, फिर जो मिशन की जो आगे की कार्रवाई वो फिर आगे होता है, वो फिर हम अगले बार जानेंगे।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।